Hi everyone, welcome to my share Bazaar YouTube channel. आज मैं आप लोगों के साथ फिर से आइडिया के शेयर के बारे में चर्चा करने वाला हूं। अगला रणनीति आपका क्या होना चाहिए, बाई की ओर या सेल की ओर। तो अगर आपको जानना है तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखते रहिए। तो पहले यहाँ पे आप लोगों को नजर आ रहा होगा कि आइडिया का शेयर आज के ट्रेडिंग में ऐसा लग रहा है कि ये डाउन ट्रेंड है। भले ही इस बीच यहाँ से ये ऊपर चला गया, लेकिन यहाँ से फिर से ये नीचे आ गया। जो यहाँ से ये लो बना था फिर यहाँ से उसको तोड़ दिया। यहाँ पे अगर आप इस ऑप्शन चेंज को देखेंगे तो जैसे मैंने एक वीडियो में आप लोगों को बता भी दिया था कि यहाँ से लोग ज़्यादातर क्विट कर रहे हैं, दोनों ही तरफ से ज़्यादातर क्विट कर रहे हैं। तो इस ऑप्शन चेंज को देख के अगर आपको कोई भी डिसाइड करना है तो जाहिर सी बात है यहाँ पे आप लोगों को साफ साफ नज़र आ रहा है कि सब चाहे ऊपर की ओर यानी कि पुट्स नीचे की ओर, कॉल्स ऊपर की ओर, तो दोनों ही तरफ से लोग क्विट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे आप देखें, जहाँ पे भी देखेंगे यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट चेंज माइनस ही हो रहा है, ना बल्कि प्लस हो रहा है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे सभी पे माइनस माइनस माइनस। यहाँ तक अगर आप इस पाँच रुपये के प्राइस में देखेंगे, यहाँ पे अगर पुट्स पे अगर आप देखेंगे जो हम लोग सपोर्ट मानते हैं इस पुट्स को देख के, तो यहाँ पे आप देखें यहाँ पे भी एक बड़ा क्वांटिटी में लोग क्विट कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं माइनस पे है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये इसमें दस रुपये के प्राइस में एक ओपन इंटरेस्ट एक काफ़ी ज़्यादा है, तो यहाँ पे भी लोग क्विट कर रहे हैं। साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये भी बता दूं, आज जो वोलेटाइल था यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, ये एजीआर का एक डिसीजन आज भी हुआ है, जिस वजह से आज भी काफ़ी मार्केट काफ़ी वोलेटाइल था। तो जब आया हुआ था, क्योंकि उन लोगों के पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होता है, जो बड़े ट्रेडर हम लोग बोलते हैं उन लोगों के पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होता है। क्यों होता है? क्योंकि वो करोड़ों रुपये मार्केट में लगाते हैं। ज़्यादातर जेन्युइन इन्फॉर्मेशन ही मान लो कोई इनसाइड उनके जो मान लो आइडिया का शेयर इनसाइड उनका इन्फॉर्मेशन होता है क्या हो रहा है क्या नहीं, उसके बाद ही वो एक्ट करने लगते हैं। तो ये जब न्यूज़ आया हुआ होगा आप लोगों को तो शाम को जब मार्केट ऑफ हो गया या फिर उसके कुछ देर बाद मिला होगा, रिसेंटली नहीं मिलता है, जब उनका डिसाइड होता है तभी आप लोगों को नहीं मिलेगा मार्केट। जब यहाँ पे मैं अगर पाँच मिनट का कंडल करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को नज़र आया होगा यहाँ पे मार्केट लोअर सर्किट लग गया था, जिस वजह से बंद हो गया। लेकिन बंद होने के बाद ही ये अपर मूव देने लगा। तो इसको आपको समझना पड़ेगा, ये जो इसका जो खेल है, यहाँ पे जो मेरा ओपिनियन है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। उसके बाद मैं आप लोगों को बता सकता हूँ कि ये मार्केट कहाँ तक जाएगा। यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक शार्प फॉल हुआ है, कोई भी ऐसा नहीं है डायरेक्ट लोअर सर्किट। उसके बाद जब मार्केट ओपन हुआ उसके बाद पूरा ऊपर। ये आप खेल देखें, उन लोगों का खेल देखें आप। ये जो हम लोग छोटे मोटे ट्रेडर है वो लोग तो इसमें ही फंस जाते हैं। मान लो यहाँ पे ये फॉल हो रहा है, फॉल आ रहा है, यहाँ पे अगर कोई दस रुपये पे सेल करता है, मान लो यहाँ से यहाँ, वो तो क्विट ही नहीं कर पाया होगा तो और नीचे जाएगा बोल के बैठा हुआ था। जिन्होंने ख़रीदा हुआ है रिटेल ट्रेडर, उनका माइंड क्या होगा।
कि अब तो नीचे जाएगा यहाँ पे, लेकिन जब ऊपर गया, हाँ अब अब तो आ जाएगा, अब तो आ जाएगा, अब तो आ जाएगा कर करके इतना समय बीत गया। लेकिन आखिरकार यहाँ पे एक कैंडल दिया, यहाँ पे फाइट हुआ। यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम भी काफ़ी है। तो उन लोगों का काफ़ी अलग ही माइंड होता है। मान लो जो बुरे ट्रेडर है उनके अपोजिट अगर कोई आ जाता है तो स्टॉप कर जाते हैं। जब वो स्टॉप कर जाते हैं तब थोड़ा मार्केट ऊपर जाता है, फिर से ये घूमने का कोशिश करता है। तो ये तो आप बोलोगे कि ये ऑफ मार्केट में आप बोल सकते हो, लेकिन जब आप ट्रेड करोगे ये लाइव मार्केट में भी आप लोगों को एनालिसिस करना पड़ेगा, ये क्यों ऐसा हो रहा है। यहाँ पे आप अगर देखेंगे, यहाँ पे आप अगर देखें तो ये लोअर सर्किट लग गया, ये फिर से क्यों ऊपर जाने का कोशिश करेगा। ये वही लोग उठा रहे हैं, वही लोग खेल खेल रहे हैं। अगर उसको यहाँ पे अगर लोअर सर्किट नहीं होता तो और नीचे जाता, यहाँ पे थम गया, उन लोगों के मन में ये पैनिक हो गया। अगर और भी वो सेल करेंगे तो हर कोई सेल करने लगेगा, तो इस मार्केट में और थोड़ा पैनिक हो जाएगा, जिस वजह से उन्होंने सोचा कि मार्केट तो नीचे जाना ही है तो थोड़ा मुनाफा ही कर लेते हैं। तब उन्होंने बाई करना शुरू किया, यहाँ पे जाके फिर उन्होंने इस तरह से कर दिया। जब यहाँ पे फाइट हुआ तो उन लोगों ने सोच लिया कि नहीं, यहाँ से ही फॉलो होना चाहिए। जब यहाँ से एक ने मतलब नीचे लाने का कोशिश किया, तब यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों ने ही शायद यहाँ पे जो मान लो मैं दो बोल रहा हूँ, चार हो सकते हैं, दस हो सकते हैं, बीस भी हो सकते हैं, सौ भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि एक जस्ट मैं एग्जाम्पल के लिए ले रहा हूँ। तो हर कोई ये इस तरह से होने लगे कि अब नीचे जाना चाहिए, लेकिन ये एक शार्प नहीं होता है। मान लो अगर कोई स्टॉक देखेंगे जो कम वॉल्यूम वाला होता है, वो एक शार्प में हो सकता है पूरा दिन चला जाए, एक शार्प में ये कोई चांस ही ना दे, upper circuit upper circuit upper circuit लगता ही जाए अगर एक डायरेक्शन में लोग होंगे। इस तरह से काफ़ी कमी होते हैं। जो ज़्यादा क्वांटिटी वाला है, यहाँ पे अगर मैं वन डे कर देता हूँ, यहाँ पे उसको वन डे कर देता हूँ, तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे आप लोग को वॉल्यूम नज़र आएगा, दो दशमलव चौदह बिलियन ट्रेड हुआ है यहाँ पे आज सिर्फ। तो इस तरह के शेयरों में एक डायरेक्शन में जाना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए ये जो सिचुएशन है उसको आपको काफ़ी अच्छे से समझना होगा, उसके बाद ही करना होगा। जब फाइट होता है तभी आप लोग को घुसना है और एक मार्केट का डायरेक्शन आप लोगों को पता करना है। अगर ऐसा सिचुएशन होता है तब आप लोग समझ जाना कि ये कोई न्यूज़ आया हुआ है। जब ये शार्प शार्प बड़ा बड़ा कंडल होता है आइडिया में, तब आप खुद समझ जाओ कि वो न्यूज़ आया हुआ है। अगर आप न्यूज़ ढूंढने लग जाओगे तो न्यूज़ तो नहीं मिलेगा, आपके हाथ से वो छूट जाएगा। ऐसा नहीं कि ये नीचे आने के बाद यहाँ पे जाके आप सेल कर रहे हो, ऐसा नहीं है। आप देखो मार्केट को जांचो और स्टॉप लॉस के साथ। तो यहाँ पे जो अभी ऑप्शन चेंज को देख के लग रहा है कि यहाँ पे पाँच रुपये में भी लोग क्विट कर रहे हैं, यहाँ पे जो सपोर्ट बन सकता था वहाँ पे भी लोग क्विट कर रहे हैं। तो मेरे हिसाब से ये तो अभी तो पाँच रुपये में भी जा सकता है। यहाँ पे अगर हर जगह से क्विट कर रहे हैं, पाँच रुपया चार रुपया, जैसे पहले तीन रुपया था, यहाँ पे तो ज़्यादा लोग नहीं है, यहाँ पे लोग विश्वास नहीं कर रहे हैं कि तीन रुपया जाएगा, लेकिन चार पाँच रुपया तक ये फिर से घूम के जा सकता है। ऐसा नहीं कि एक शार्प ही चला जाएगा, हो सकता है घूम घाम के यहाँ पे जाए, ऐसे जैसे यहाँ पे आप आप होके ये डायरेक्ट आ गया, हो सकता है यहाँ पे इस तरह से आप देख सकते हैं दो कैंडल तीन कैंडल इस तरह से हो जाए या यहाँ पे ये ऊपर जाए, यहाँ पे एक फॉल हुआ, फिर यहाँ पे अप हुआ, फिर यहाँ पे फॉल हुआ, फिर यहाँ पे आप सकते, यहाँ पे कुछ दिनों तक बिता सकता है। लेकिन यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ, अगर आपको सेल करना ही है, थोड़ा मुनाफा करना ही है, तो यहाँ पे जो एक रेंज नज़र आ रहा है, यहाँ पे आप अगर देखेंगे ये जो रेंज है, इस रेंज को आप फॉलो करके रखें। अगर ये तोड़ता है हाई वॉल्यूम से, फिर ही आप कोशिश करें ट्रेंड के साथ जाए और सेल से भी आप थोड़ा मुनाफा कमाएं, लेकिन आप लेके मत जाइए। लेके मीन्स कि आप सीएनसी में मत करें, एमआईएस में ही कर दे और मुनाफा हो तो आप तुरंत ही निकल जाए। और ऐसा नहीं कि आप बेटर और लॉस हो तो आप स्टॉप लॉस दे के रख दे, तो स्टॉप लॉस देंगे तो आपका वो सुरक्षित हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं, अगर आप ट्रेड कर रहे हैं तो आप खुद देखें यहाँ पे मार्केट कब क्या मोड़ बदलता है किसी को भी मालूम नहीं है। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना भी काफ़ी मुश्किल है। आप कहाँ पे स्टॉप लॉस लगाएंगे, जब ये लाइव मार्केट होगा तो ये तो कुछ भी नज़र नहीं आएगा। ये पहले वाला जो है, मान लो यहाँ पे ये डाउनफॉल हो रहा है, यहाँ इस कैंडल के बाद जो रिटेल ट्रेडर है ये वो कौन सोच सकता है कि ये वाला कैंडल नेक्स्ट आ जाएगा जब मार्केट ओपन होगा। ऐसा तो काफ़ी कम ही हुआ है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे अगर कोई यहाँ पे आप देखें जब मार्केट मतलब अपर सर्किट लगा तो ये ऊपर ही जा रहा था, लेकिन आज का जो है बस एक ही सर्किट लगने के बाद ये ऑपोजिट जाने लगा। यहाँ पे आप अगर यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आप देखें ये एक लोअर सर्किट, ये एक लोअर सर्किट, तीन लोअर सर्किट लगने के बाद यहाँ से मार्केट घुमा, क्योंकि आप नेक्स्ट अगर लग जाता तो मार्केट ही क्लोज हो जाता। तो एक रेंज होता है जिस वजह से वो लोग ही सब कुछ कर लेते हैं। यहाँ पे जो बना हुआ है लाइव मार्केट में तो हर कोई कंफ्यूजन ही रहेगा, क्योंकि यहाँ पे ऐसा सिचुएशन शायद ही कभी देखा होगा किसी ने। ये लोअर सर्किट लगने के बाद एक ऐसा कैंडल ने एक ऐसा कर दिखाया। ऐसा कर दिखाने का मकसद वही है, वो लोग ही पैसा कमाते हैं। तो अभी जो सिचुएशन है वैसे देख के ये जो रेंज है यहाँ पे आप देखें, एक बार टच किया ऊपर गया, दो बार टच किया ऊपर गया। अब ये तीसरा दिन भी यहाँ पे आया था। यहाँ पे आप अगर देखेंगे इस रेंज के आसपास आया था, अभी ये यहाँ पे क्लोज हो गया। हो सकता है ये गैप डाउन हो जाए तो यहाँ पे हो जाए या उसके नीचे हो जाए या आप ओपन हो जाए, किसको क्या पता। अगर मैं यहाँ पे आज का डाउजोन का चार्ट देखूँ, यहाँ पे आप लोगों को नज़र आ रहा होगा, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउजोन कितना डाउन आज ओपन हुआ है। उसे भी आप सुबह सुबह देख ले क्या उसका सिचुएशन है, उसके बाद ही आप प्री मार्केट ओपन में पता लगा सकते हैं ये कहाँ ओपन हो रहा है, उसके बाद आप अपना रणनीति लगा सकते हैं। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगा अगर आपका अभी मन है कि सेल करना है, बाई करना है, जैसे मैं जैसे मैं कहता आ रहा हूँ, अभी आप रुक जाओ क्योंकि अभी मार्केट काफ़ी वोलेटाइल है। यहाँ पे अगर आप सेल करोगे हो सकता है ये ऊपर चला जाए और यहाँ पे आप बाई करोगे तो हो सकता है ये डाउन चला जाए। तो मैं सजेस्ट करूँगा इसे ये क्रॉस करने दे, उसके बाद आप थोड़ा मुनाफा ले सकते हो। और अगर आपको आप की ओर जाना है तो इसको आप क्रॉस करने दो, उसके बाद आप ऊपर की ओर थोड़ा थोड़ा पॉइंट ले सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप बैठे ही रहो, आप बैठे मत रहो। जब मुनाफा होगा, जितना आपका मुनाफा मान लो कुछ हद तक तो आप लोगों को मालूम होगा कितना लेना चाहिए, एक पॉइंट, दो पॉइंट, चार पॉइंट जितना भी लेना है वो अगर आ जाता है तो आप तुरंत ही क्विट कर लो और बैठे मत रहो। जैसे यहाँ पे अगर आप सेल करते हो तो इस कैंडल के आसपास एक दो रुपये के आसपास आप उसे क्विट कर जाओ। और अगर आपको बैठे ही रहना है, जैसे मैंने एक वीडियो में बताया हुआ है, आप तीन पार्ट में अपना मनी कर दो, एक पाँच में लगाओ, एक चार में लगाओ और एक तीन में लगाओ। ये तीन लोएस्ट था। इसका अगर आप कैंडल देखोगे, मैं वन मंथ कर लेता हूँ, तो ये तीन रुपये के आसपास उसका लो था। यहाँ पे आप अगर देखोगे तो तीन रुपये के आसपास उसका लो था। तो यहाँ पे आप पाँच पे एक अपना ऑर्डर लगा सकते हो, जो भी कैपिटल है उसका मतलब एक हिस्सा यहाँ पे चार रुपया पे एक और तीन रुपया पे एक, तो आपका एवरेज हो जाएगा। उसके बाद ये ज़रूर ही कोशिश करेगा, लेकिन आज तो जो एजीआर का जो न्यूज़ है उसकी वजह से ये काफ़ी डाउनफॉल हो गया। तो आप ये वेट करें, जब भी ये इस तरह से फॉल शार्प शार्प या बड़ा बड़ा या बड़ा बड़ा वॉल्यूम के साथ कोई एक पाँच मिनट के कैंडल में होगा तो आप समझ जाना कि ये न्यूज़ एजीआर को लेके ही आया हुआ है। तो आप लोगों को वहाँ पे रणनीति बना लेना है कि क्या करना है। आप न्यूज़ वगैरह ढूंढने मत जाओ, आप लोगों को मिलेगा नहीं, उन लोगों को पहले मिल जाता है और जब तक हम लोगों के पास आता है वो लोग कंप्लीट कर चुके होते हैं, यानी कि मार्केट को एक दिशा में ले जा चुके होते हैं। तो आप अपना थोड़ा माइंड वगैरह लगा के यहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हो। और जैसे मैंने बोला ऑप्शन चेंज को भी आप देखें, अगर यहाँ पे आप लोगों को कोई प्लस आता है तो वहाँ पे आप सपोर्ट से मान सकते हो और यहाँ पे अगर प्लस होता है तो यहाँ पे आप रेजिस्टेंस मान सकते हैं। और मैं तो आप लोगों को बताने की कोशिश करता ही हूँ। तो इसी तरह इन्फॉर्मेशन वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जरूर जुड़े रहिए।